तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपकी थर्ड लहर है उसको लेकर जो आपका रिजल्ट है वो कैसे बनेगा वो इस वीडियो में आप लोग देख सकते हो। सबसे पहले तो देखिए जो थर्ड लहर है इसके डर से आप लोगों की जो त्रैमासिक परीक्षा हुई थी एंड अभी जो चल रही है आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा, आपको दोनों परीक्षाओं में अच्छे अंक होना चाहिए और आई होप कि होंगे क्योंकि आपको त्रैमासिक परीक्षा के भी सारे पेपर्स पता थे और जो अभी आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा चल रही है इसके भी आपके पास सभी पेपर्स अवेलेबल हैं। अब यहाँ पे अगर आपको सॉल्यूशन की प्रॉब्लम है तो देखिए आपके पास परीक्षा अध्ययन, परीक्षा बोध, ईटीसी सब कुछ होगा तो आपको वहाँ से करना है। ऐसे नहीं करना कि किसी भी यूट्यूब पर आपने ट्रस्ट किया और वहाँ से आपने सारे क्वेश्चंस के आंसर कर दिए, तो ये बिल्कुल नहीं करना है। आप खुद के करो ताकि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका सही हो। अब यहाँ पे देखते हैं कि आपका रिजल्ट कैसे बनेगा और आप लोगों को कैसे मिलेंगे नंबर यदि आपकी वार्षिक परीक्षा नहीं हुई तो। तो सबसे पहले जैसा कि आपको पता है कि दसवीं एवं बारहवीं की जो बोर्ड परीक्षा है वो हमारी फरवरी में बता दी गई है कि फरवरी से शुरू होगी, सोलह सत्रह फरवरी। तो यहाँ पे देखो जो आपकी सत्रह फरवरी से होगी टेंथ वालों की, अठारह से होगी ट्वेल्थ वालों की। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि अगर कोरोना आ रहा है, थर्ड लहर है जो थर्ड वेव, अगर कोरोना की थर्ड वेव आती है तो आप लोगों के लिए जो अभी आप लोग एग्जाम दे रहे हो, ठीक है, इन दोनों एग्जाम के नंबर आपके जुड़ेंगे, ठीक है। आपका जो छमाही परीक्षा मतलब कि आपकी जो अर्धवार्षिक परीक्षा है ये, और उसके अलावा आपकी त्रैमासिक परीक्षा, अब दोनों के नंबर कैसे जोड़ने वाले हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। देखिए जो आपके त्रैमासिक परीक्षा के नंबर होंगे और जो आपके अर्धवार्षिक के, दोनों में जिस भी सब्जेक्ट में, जैसे कि आपको मान लीजिए फॉर एग्जांपल अंग्रेजी सब्जेक्ट है आपका, तो इससे पहले आपको सेवेंटी एट नंबर मिले, ठीक है, त्रैमासिक परीक्षा में, और आपने अभी अगर पेपर दिया तो आपके लिए सेवेंटी सिक्स नंबर मिले। तो जो नंबर इसमें ज़्यादा हैं वही आपके ऐड होंगे वार्षिक के रिजल्ट में, यदि आप लोगों का नहीं हुआ वार्षिक का पेपर तब, ठीक है। तो सेवेंटी एट नंबर आपके होंगे क्योंकि इसमें ज़्यादा हैं। ऐसे ही अदर सब्जेक्ट के होंगे जिसके ज़्यादा होंगे वो ऐड हो जाएंगे, दोनों में से कोई एक जिसके ज़्यादा रहेंगे वह, ठीक है। इस तरीके से आपका रिजल्ट बनेगा। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छे से ये परीक्षा देनी है और अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप बता सकती हैं। साथ ही आपको बता दें कि मतलब नब्बे परसेंट तो ऐसा भी चांसेस है कि अगर हो सकता है आपकी परीक्षा ना हो, लेकिन उन्होंने एक महीने पहले ही आपकी परीक्षा कर दी है। तो अगर एक महीने पहले आपकी परीक्षा कर दी है तो शायद हो भी जाए, क्योंकि जो कोरोना है वो मार्च तक के एंड में आता है, ठीक है, मार्च तक शुरू हो जाता है। लेकिन इस बार जो है देखते हैं अब क्या होता है, लेकिन आपको अभी सीरियसली पेपर देना है और बहुत अच्छे से देना है पेपर्स, ठीक है। और आपको बस यही बताना था मुझे कि आप ऐसे पेपर दें और सभी पेपर्स जो है आप सभी के पास पहुँच गए होंगे आई होप. एंड जो कुछ भी आप लोगों के लिए प्रॉब्लम है, अगर कोई क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं मिल रहा है तो आप किसी भी वीडियो के कमेंट में बता सकते हो, तो उस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता दूंगी। थैंक यू सो मच. अब मिलते हैं अगली वीडियो में, और अच्छे से पेपर दीजिए अपने, ताकि आपका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा आए।